हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप मस्त ही होंगे। दोस्तों, बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि Bank of Baroda का m Connect अब हमारे बीच नहीं रहा। दोस्तों, m connect plus ऐप हमारे लिए बैंकिंग वर्क करने के लिए एक बेहतर ऐप्स था, इसीलिए हम इसे खोना नहीं चाहते थे। लेकिन Bank of Baroda ने हमारे लिए m Connect plus की जगह एक बेहतर से बेहतरीन ऐप्स पेश किया है, वो है bank of Baroda BOB world. आज से हम m Connect की जगह BOB World के नाम से जानेंगे। दोस्तों, m Connect हटाकर BOB World लाने का एक मेन उद्देश्य था कि Bank of Baroda की ज़्यादा से ज़्यादा सर्विसेज को आप तक पहुंचाना। एक दौर था सन 2014 के आसपास जब m Connect पर टोटल पाँच से छः सर्विसेज ही मिलती थी और ऐप्स की साइज होती थी यही कोई पाँच छः एम बी। जैसे जैसे दिन गुजरता गया सेवाएं बढ़ती गईं और ऐप्स की साइज बड़ी होती गई। खैर, ये तो Bank of Baroda M Connect की बातें थी। अब मैं BOB World पे आता हूँ। दोस्तों, आगे चलकर कुछ ही दिनों में आपको नए खाते खुलने जैसी सर्विसेज देखने को मिलेंगी, इसीलिए ऐप्स को सुव्यवस्थित ढंग से ध्यान रखकर बनाया गया है। दोस्तों, BOB World में सब कुछ m Connect जैसा ही है। आगे का होम स्क्रीन पर कुछ फेरबदल किए हैं, बाकी अंदर किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको m Connect जैसा ही फीचर आपको देखने को मिलेगा। इससे आप भ्रमित न हो, m Connect जैसा ही BOB World काम करता है। मैं एक एक ऑप्शन आपको स्टेप बाय स्टेप बता दे रहा हूं कि कौन सा ऑप्शन आपको कहां पर मिलेगा। पुराने m Connect का ऑप्शन नए BOB World में कहां कहां पे मिलेगा, कौन सा ऑप्शन। आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहें, वीडियो बिना स्किप किए हुए पूरी देखें। फ्रेंड्स, अब मैं अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ गया हूँ और आप यहाँ पे m Connect Plus पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे खुलेगा वैसे अपडेट का ऑप्शन आएगा। अपडेट करने के लिए आप गूगल प्ले प्ले स्टोर पे जाएंगे। अब वहाँ पर जाएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा इस टाइप का। यहाँ पर लिखा होगा अपडेट। अपडेट करेंगे, अपडेट होने के बाद ओपन आएगा और आपका मोनोग्राम कुछ इस तरह चेंज हो जाएगा। ठीक है, m Connect के जगह पर BOB World लिख जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको मैं ओपन करूंगा आपको दिखाने के लिए। ये देखिए, अब यहाँ था कि नए वाले में जो पहले m Connect हुआ करता था कुछ इस टाइप का उसका जो है इंटरफेस दिखता था। अब यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या था कि लॉगिन पेज पे जैसे आते थे वैसे आपका बायोमेट्रिक पीछे इनेबल हो जाता था। ठीक है, लेकिन फ्रेंड यहाँ पर इनेबल ऐसे होने वाला नहीं है, यहाँ पे इनेबल करना पड़ेगा आपको। ठीक है, यहाँ पे इस आइकॉन पे दबाएंगे, अब देखिए पीछे का इनेबल हो गया है।
आपका फिंगरप्रिंट इनेबल हो गया है। और यहाँ पे कैंसिल कर देंगे तो आपको दिखेगा, देखिए मैसेज आता है नीचे देखा गया ऑथेंटिकेशन कैंसिल्ड, ठीक है। एक ये चेंजमेंट हुआ है। यहाँ पे अपना लॉगिन पासवर्ड डालेंगे, एप्लीकेशन पासवर्ड से कहते हैं, ठीक है। फ्रेंड मैंने लॉगिन पासवर्ड डाल दिया है अपना एप्लीकेशन पासवर्ड, और आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आप देखो यहीं पे समझना है आपको, ठीक है। यहीं पे सब कुछ बदला हुआ है, अंदर कुछ भी नहीं बदला हुआ है, सब m connect जैसा ही है। अब यहीं पे थोड़ा ध्यान लगाना है, तो थोड़ा सा समझना है, ठीक है, कि पहले नंबर तो हमको यहाँ पे account, my account, fund transfer, recharge, FD, RD, bill pay, Baroda FASTag, insurance, investment, digital loan, passbook, payment service, cash on mobile, my favourite, मतलब इत्यादि ये सब सर्विसेज यहाँ पे दिख जाती थी। हमको केवल सिंपली वहाँ पे क्लिक करना था और हम पहुँच जाते थे। लेकिन यहाँ पे भी वैसे ही है, लेकिन थोड़ा इसको साइड में इधर उधर रख दिए हैं, ठीक है। जैसे माई अकाउंट, माई अकाउंट पे आप यहाँ पे देखें दो ही अकाउंट शो हो रहा है, ठीक है, इससे ज़्यादा हो नहीं रहा है। यहाँ पे आपको दिखाएगा B O B all accounts, sorry view all accounts, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखिए पहले जैसा saving account, current account, term loan, PPF, ये सारी सारे अकाउंट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। और दूसरी बात है यहाँ पे फंड ट्रांसफ़र, फंड ट्रांसफ़र ये देखिए अकाउंट रखा हुआ है यहाँ पे, फंड ट्रांसफ़र क्लिक कर देंगे भाई सब कुछ सेम वैसा ही है, देख लीजिए आप, सब कुछ सेम वैसा ही है। ये देखिए केवल बस थोड़ा सा ग्राफिक बदल दिए हैं और थोड़ा सा डिजाइनिंग कर दिए हैं, बस बैकग्राउंड बदल दिए हैं, देखिए ये, ठीक है, सब कुछ वैसा ही है, सारे उतने ही ऑप्शन है, कुछ ज़्यादा घटे बढ़े नहीं है, ऑप्शन ही उतने ही हैं, बस थोड़ा सा इसको डिजाइनिंग कर दिए हैं, ठीक है। और बात आती है रिचार्ज, रिचार्ज अब यहीं देखेंगे, ये देखिए detail recharge, mobile recharge, mobile recharge में भी सब कुछ वही रखा हुआ है, ठीक है, वही है सब कुछ, mobile number, select operator, circle, amount, सब कुछ वही है, यहाँ कुछ नहीं बदला हुआ है, ठीक है। अब बात आती है बड़ौदा फास्टैग, यहाँ बड़ौदा फास्टैग आपको नहीं दिखेगा अगर, तो आप यहाँ पे चले आना मोर पे, मोर पे आएंगे यहाँ पे सबसे नीचे कोने में, तो मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको देखिए बड़ौदा फास्टैग यहाँ मिल जाता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है cash on mobile. Cash on mobile में देखिए वही है, कैश ऑन मोबाइल इधर रखा हुआ है, कैश ऑन मोबाइल में भी सब कुछ वही है, एकदम सिंपल, ठीक है, कुछ भी नहीं बदला भाई इसमें, बस सोचने समझने का फ़र्क है बस। और यहाँ पे आप कार्डेस सर्विस देखेंगे तो सबसे नीचे आपको यहाँ मिल जाएगा, देखिए सबसे नीचे लास्ट से दूसरे नंबर पे, सबसे नीचे साइड में पट्टी पे देखिए और दूसरे नंबर पे दिखेगा लास्ट के, ठीक है। यहाँ पे कार्डेड सर्विस है और और एक बात और, यहाँ आप जैसे कर्सर रखते हैं तो कार्ड्स लिख जाता है, जिस सर्विस पे रखेंगे वो तुरंत बताए, जैसे कंप्यूटर में बताता है वैसे यहाँ बता रहा है, ठीक है। और दूसरी बात है माई फेवरेट, माई फेवरेट आपको यहाँ मिल जाएगा, देखिए ये देखिए, ठीक है। एक्सप्लोर में दूसरे नंबर पर माई फेवरेट रखा हुआ है, ठीक है। माई फेवरेट के अंदर भी सब कुछ वही है, तीन ऑप्शन पहले तो तीन ऑप्शन यहाँ पे भी है, अंदर का भी सब इंटरफेस सब वही है, ये देखिए, ठीक है, सब कुछ भाई वही है। और यहाँ पे अब बात आती है पासबुक, पासबुक, पासबुक आपको यहाँ मिल जाएगी, ये देखिए पासबुक यहाँ पर रखी है, जितने भी पहले ऑप्शन थे उतने ही अभी भी हैं, ठीक है, कुछ भी नहीं बदला भाई, बस थोड़ा टाइम लग सकता है ज़रूर, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस मैंने सब ऑप्शन तो आपको दिखा दिए, कुछ इसमें नया भी दे दिए हैं, ये देखिए। और यहाँ पे आप होम करेंगे नीचे से पहले नंबर पे, ये देखिए, और यहाँ पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आप देख सकते हैं, ये देखिए ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है, ठीक, सबसे आगे इसको दे दिए हैं, ठीक है। और बिल पेमेंट यहाँ पे भी दे, दे दिए हैं पहले नंबर, देखिए स्क्रीन पे दे दिए हैं, सॉरी तो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री खुल गया है, ये देखिए bill pay, mobile charge, detail charge, quick bill pay, registered bill pay, यहाँ पे सब आपको दे दिए हैं। Credit card, BOB card payment भी दे दिए हैं, ठीक है। पेमेंट सर्विसेज पहले पुराने, पुराने m connect पर आपको दिखने को अलग मिलता था पेमेंट सर्विस का ऑप्शन, ठीक है, और आपको यहाँ पे यहीं पे मिल जाएगा, ठीक फ्रेंड्स। तो बस यही आपको दिखाना था, आपको दिखा दिए। आपको जो समझ में नहीं आ रहा हो आप comment के ज़रिए मुझसे पूछ सकते हैं और comment करके ज़रूर बताना आप मुझे।
दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना मत भूलना, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो हो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, वंदे मातरम।